Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel SHIV TwinFlameJourney पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं, मैं उन सभी का स्वागत करती हूँ। आज का विषय है Twinflames की Life में Karmics क्यों आते हैं। प्रियो, Karmics और सोलमेट पर मैंने पहले भी वीडियो बनाया है, पर शायद आपको वो नहीं मिला, तो आज मैं इसी पर वीडियो बना रही हूँ, क्योंकि एक डीएफ ने क्वेश्चन किया था कि हमारी Life में Karmic हस्बैंड क्यों आते हैं। बात यहाँ पर Karmic हस्बैंड की नहीं है, Karmic किसी भी रूप में हो सकते हैं। वो आपके फ्रेंड्स हो सकते हैं, आपकी फैमिली के लोग हो सकते हैं, आपके बॉस हो सकते हैं। कोई भी इंसान Karmics के रूप में आपके Life में आ सकता है। लेकिन Karmics का आना आपके Life में क्यों होता है, इसके कुछ कारण हैं। पहला, अवेकनिंग के लिए। यदि आप Twinflame Journey में आए हैं तो आपको अवेकनिंग की आवश्यकता है और इसके लिए आपके Life में Karmics को भेजा जाएगा। अब Karmics का आना जब आपकी Life में होता है तो वो आपको हर्ट करते हैं, ट्रिगर करते हैं और इसके द्वारा आप बहुत ज़्यादा मानसिक तनाव में चले जाते हैं, बहुत ज़्यादा पेन में चले जाते हैं और उस वजह से आपकी अवेकनिंग शुरू होती है। Karmics भी आपको ट्रिगर करके, हर्ट करके आपकी अवेकनिंग करवाते हैं। उनका आना एक प्रकार से आपको आईना दिखाना ही है। वो आपकी कमजोरियों को, आपकी कमियों को बाहर निकालते हैं। लेकिन होता ये है कि उसकी वजह से आप हमेशा लो वाइब्रेशन में रहते हैं, आप ड्रेन रहते हैं, आप अपने उद्देश्य तक कभी नहीं पहुंच सकते, आपका आध्यात्मिक उन्नति नहीं होती। तो इस प्रकार Karmics वो होते हैं जो हमेशा आपकी एनर्जी को लो करते हैं, ट्रिगर दे दे के। लेकिन इसके विपरीत जो आपका ट्विन है वो भी आपकी अवेकनिंग के लिए आता है, लेकिन जब वो आता है तो उससे आपकी लाइफ पूरी रीति से बदल जाती है, क्योंकि उसके द्वारा जो ट्रिगर दिया जाता है उससे जो आपकी अवेकनिंग होती है वो आपके जीवन में एक बदलाव को लाता है। आपका जीवन आध्यात्म की ओर मुड़ जाता है, आप अपने उद्देश्य से जुड़ जाते हैं, आप अपने पर्पस तक पहुंच जाते हैं। तो इस प्रकार जो ट्विन है वो पॉजिटिव वे में आपकी लाइफ को बदल देता है।
इसीलिए कार्मिक्स और ट्विन में अंतर है, क्योंकि कार्मिक्स हमेशा आपकी वाइब्रेशन को डाउन करेंगे और ट्विन आपकी वाइब्रेशन को डाउन तो करेंगे, लेकिन आपकी लाइफ को अवेकनिंग की ओर ले जाते हैं और इससे आपका जीवन बदल जाता है। आप ईश्वर से जुड़ जाते हैं, मोक्ष तक पहुंच जाते हैं। दूसरा है लर्निंग के लिए। आप जानते हैं कि Twinflame Journey एक लर्निंग की जर्नी है। आप इस जर्नी में कुछ सीखने के लिए आए हैं और जब भी किसी कार्मिक्स का आपके लाइफ में आना होगा तो आपको लर्न करेगा किसी न किसी बात पर। वो आपको ट्रिगर करेगा कि आपकी कमियां बाहर आए, आप उसे देखें और उस पर काम करें। कार्मिक्स किसी भी रूप में हो सकते हैं, चाहे वो आपके रिश्तेदार हो, आपके फ्रेंड्स हो, आपकी फैमिली के लोग हो, आपके बॉस हो। जब इनके द्वारा आपको ट्रिगर दिया जाता है तो आपको बहुत ज़्यादा पेन होता है, आप बहुत ज़्यादा तनाव में चले जाते हैं और इसी वजह से आप इस जर्नी में धीरे-धीरे आगे बढ़ने लगते हैं। लेकिन ये जर्नी यही कहती है कि चाहे कोई कुछ भी कहे, आपको उनकी बातों की ओर ध्यान नहीं देना है, आपको खुद पर फोकस करना है। इसीलिए यदि उनकी बातों को दरकिनार करते हुए आपने खुद पर काम किया तो आप पॉजिटिव वे में चलते हुए इस जर्नी को पूरा कर लेंगे। लेकिन यदि आपके मन में ये बात आ गई कि इसने मुझसे ये कहा, उसने मुझसे वो कहा, तो कहीं ना कहीं आपके अंदर ब्लॉकेजेस आने शुरू हो जाएंगे और यहीं से आपकी जर्नी स्टक हो जाएगी। आप अपनी जर्नी में आगे नहीं बढ़ पाएंगे, क्योंकि इस जर्नी में हमेशा अपने भीतर देखा जाता है, बाहर की ओर नहीं। कौन सा मनुष्य आपको क्या कह रहा है, क्यों कह रहा है, इस पर ध्यान नहीं देना है, खुद पर फोकस करना है।
तीसरा है लो वाइब्रेशन की वजह से आपके लाइफ में कार्मिक्स का आना आपकी लो वाइब्रेशन की वजह से होता है। यदि आप हाई वाइब्रेशन में रहते हैं तो हाई वाइब्रेशन के लोग ही आपसे कनेक्ट होंगे। इसीलिए जब आप आध्यात्मिक जर्नी में आगे बढ़ते हैं तो जितने भी कार्मिक्स लोग होते हैं लो वाइब्रेशन के, उनसे आपका कनेक्शन छूटता जाता है और हाई वाइब्रेशन के लोग आपसे कनेक्ट होते जाते हैं, क्योंकि आपका डायमेंशन बदल रहा है, आप चेतना के स्तर पर आगे बढ़ रहे हैं। इसीलिए जो नए-नए लोग आपको मिलेंगे वो हाई वाइब्रेशन के होंगे। तो जब भी आप लो वाइब्रेशन में होते हैं तो आप कार्मिक्स को बुलावा देते हैं। आपकी लाइफ में फॉल्स ट्विन जब आते हैं तो वो भी आपकी लो वाइब्रेशन की वजह से ही हैं।
चौथा है कर्मा अकाउंट का होना। आप जानते हैं कि इस जर्नी में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पास्ट लाइफ कर्मा बैगेज लेकर आते हैं। पास्ट लाइफ कर्मा बैगेज वो होता है कि यदि आपने पास्ट लाइफ में कोई कर्मा क्रिएट किया था तो वो इस जन्म में आएगा और इस जन्म में आपको उसे क्लियर करना पड़ेगा। यदि आप किसी व्यक्ति की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, उसके आने से आप लो वाइब्रेशन में चले जाते हैं, हो सकता है वो आपके रिश्तेदार हो, आपके बॉस हो, कोई भी जिनकी वजह से आपको मानसिक तनाव होता है, तो ऐसे में आपके मन में यही प्रश्न आता है कि मैं इस इंसान के द्वारा इतना परेशान क्यों होता हूँ, ये क्यों मुझे इतना परेशान करता है, क्योंकि ये पास्ट लाइफ कर्मा है। हो सकता है कि आपने उसे पास्ट लाइफ में परेशान किया हो, इसीलिए इस जन्म में आप उनके द्वारा परेशान हो रहे हैं। तो जब तक ये पास्ट लाइफ कर्मा को क्लियर नहीं किया जाता तब तक आप इस जर्नी में आगे नहीं बढ़ सकते। इसीलिए सबकॉन्शियस माइंड की प्रोग्रामिंग की जाती है और पास्ट लाइफ कर्मा क्लियर किया जाता है। तो जो कार्मिक्स होते हैं उनका आपकी लाइफ में आना पास्ट लाइफ कर्मा की वजह से भी है। तो इस प्रकार ये सभी वो कारण हैं जिसकी वजह से कार्मिक्स आपके लाइफ में आते हैं। तो प्रियो, आज हमने इस विषय पर बातें की, होप सो आपको हेल्प करे। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all.